Welcome back to another blog. उम्मीद करते हैं आप सारे भाई बहुत ही अच्छे होंगे और मज़े में होंगे। आज का सीन कुछ ऐसा है कि अभी दिन के 12 बज रहे हैं। मेरे साथ अभी है स्नेहा जो कि पीछे बैठी हुई है। हम दोनों का एक छोटा सा काम था मार्केट में, वहाँ पे हम लोगों ने अपना काम कर लिया। अभी टाइम है स्नेहा को उसके घर छोड़ने का। दोपहर के टाइम में धूप इतनी तेज होती है कि riding का बिल्कुल भी मूड नहीं करता है। बट यहाँ पे प्रॉब्लम ये था कि उसको घर छोड़ना था इस टाइम, तो किसी तरह मुझे जाना ही होता। अभी मेरा जो प्रेजेंट लोकेशन है वो है चाकन एम I D C. यहाँ का रास्ता भी बहुत ही बेटर है और साथ में यहाँ आसपास में मार्केट वगैरह नहीं, ये पूरा इंडस्ट्रियल एरिया। दिन के टाइम यहाँ पे तो ट्रैफिक बिल्कुल भी नहीं होता है, बट अगर आप पाँच या छः बजे के बाद इस वाले एरिया में अगर आप आते हो तो यहाँ पे आपको बहुत ही ज़्यादा ट्रैफिक फेस करने को मिलेगा। हम लोग ऑलमोस्ट सुबह सात या आठ बजे घर से निकले थे। उसके बाद अपन थोड़े बहुत मार्केट जाके पेपर वर्क करवाएं और इतनी ज़्यादा तेज़ धूप थी कि कहीं हम वेट भी नहीं कर सकते थे। बारह साढ़े बारह तक हमारा काम खत्म हो गया था। तो मैंने सोचा कि चलो यार पहले कुछ खाएंगे वाएंगे फिर इसको मैं रूम पर ड्रॉप करने वाला हूँ, because हम लोगों ने सुबह से कुछ भी नहीं खाया है। यहाँ से स्नेहा के घर की दूरी दस मिनट मैप के अकॉर्डिंग बता रहा है, बट ये वाला जो मार्केट है वो लास्ट मार्केट है। तो मैंने सोचा कि यहीं पे रुक के थोड़ा बहुत हम खाना खा लेते हैं, फिर हम उसको छोड़ने के लिए आगे जाएंगे। यहाँ पे जितने भी रेस्टोरेंट है सब पे प्योर वेज प्योर वेज करके लिखा हुआ है। मैंने सोचा कि यार यहाँ पे अगर नॉन वेज नहीं मिला तो फिर मूड खराब हो जाएगा। बट सामने मुझे एक छोटा सा चिकन बिरयानी का शॉप दिखा। मैंने यहाँ पे पूरा मार्केट लगभग ढूंढ लिया, बट यहाँ पे जितने भी सारे रेस्टोरेंट थे सारे प्योर वेज थे। एक दो नॉन वेज का रेस्टोरेंट था बट वो इस टाइम क्लोज था। सामने मुझे एक गरीब नवाज का छोटा सा होटल दिखा। यहाँ पे तो उसको रेस्टोरेंट तो हम बोल नहीं सकते, ये छोटा सा होटल था जिसमें पाँच छह लोग बैठते हैं। मेरे से ज़्यादा तेज भूख स्नेहा को लगी थी, वो जल्दी से जाके अपना सीट पहले ही ले ली क्योंकि उसके पेट में बहुत ही तेज चूहे दौड़ रहे थे। अब देखना यह है कि नॉनवेज में हमें यहाँ पे क्या क्या खाने के लिए मिलता है। सामने मुझे एक दीदी दिखी जो बहुत ही गंदे तरीके से नीचे बैठ के अपने सब्जी वगैरह काट रही थी। जहाँ पे हम बैठने वाले थे जस्ट उसके पीछे एक बड़ा सा प्लेट था जिसके अंदर चिकन लॉलीपॉप, ड्रम स्टिक और साथ में चिकन की कलेजी फ्राई वगैरह भी रखा हुआ था। बाकी चीज़ों को हम करते इग्नोर। हमने यहाँ पे दो हाफ प्लेट चिकन बिरयानी का किया था because यहाँ के मेन कोर्स में सिर्फ चिकन बिरयानी ही है। वैसे मैं हाथ से ही ज़्यादा खाना पसंद करता हूँ, इसलिए मैंने स्पून को साइड में रख दिया और स्नेहा तो यहाँ पे खाने पे टूट भी पड़ी, उसने ऑलमोस्ट आधा बिरयानी खत्म भी कर लिया है। बिरयानी के कलर से मुझे पता चल गया कि ये उतना ज़्यादा टेस्टी नहीं होगा क्योंकि दम बिरयानी के नाम पे हमें सूखी चावल खिलाई जा रही है। बिरयानी का टेस्ट एवरेज था, ऐसा नहीं बोलूँगा कि यार ना ज़्यादा अच्छा था ना ज़्यादा ख़राब था, बस एक एवरेज बोल सकते हो आपकी जो हर रेस्टोरेंट में मिल जाता है। खैर हमने बिरयानी वगैरह फिनिश करके अभी टाइम है यहाँ से आगे की तरफ निकलने का। स्नेहा मेरे से पहले से आके यहाँ पे बाइक को स्टार्ट वगैरह करने लगी थी, बट उसको ये नहीं पता कि उसकी वेट से दो गुना ज़्यादा वेट मेरे बाइक की। सुबह से हम लोग भूखे थे, अभी जाके हमारे पेट में कुछ खाना गया और खाना खाने के बाद सच्ची बताऊँ तो इतना रिलैक्स फील कर रहा हूँ। दिल कर रहा है यहीं पे कहीं बाजू में बेड बिछा के और लेट जाऊँ, उधर ही सो जाऊँ। इतनी आलस भी आ रही थी अचानक से because काफ़ी ज़्यादा मैंने खा लिया था।
और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सारे भाई से रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को कर दो सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलना।
साथ में मुझे नीचे कमेंट करके आप ये बता सकते हो कि आपको मेरा vlogs कैसा लगता है और मेरे vlogs में कुछ मिस्टेक वगैरह है तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हो ताकि हम उसको नेक्स्ट टाइम से इम्प्रूव करने का ट्राई करेंगे। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को भी ऑन कर देना ताकि मैं नेक्स्ट ब्लॉग जब भी डालूँ उसकी अपडेट सबसे पहले आपको मिले। और मैं आप लोगों को बता दूं कि मैं वीकली दो से तीन ब्लॉग डालता हूं, तो आप सारे भाई का सपोर्ट मिलेगा तो मैं डेली बेसिस पे भी ब्लॉग डालूंगा। यहाँ पे आने के बाद मैं एक छोटा सा इंसिडेंट देखता हूँ कि सामने आप जो मेरे देख रहे हो येलो कलर के शर्ट में एक अंकल है, वो सामने स्कूटी पे बैठे हुए हैं और साथ में फोन से बात करते हुए जा रहे हैं। बाजू में देख सकते हो इतनी बड़ी ट्रक जा रही है। अंकल को थोड़ा सा भी डर नहीं किया, थोड़ा सा भी मिसबैलेंस हुआ तो वो सीधे उसके टायर के नीचे जाएंगे और उनका सर फट के फ्लावर हो जाएगा। अंकल ने हेलमेट भी नहीं लगा हुआ, देख सकते हो कैसे निडर होकर एक हाथ में फोन यूज कर रहे, एक हाथ से स्कूटी चला रहे हैं। खैर कभी कभी इंसान की उम्र के साथ उनकी बुद्धि नहीं बढ़ती है, उसी का एक एग्जाम्पल है ये अंकल। मैंने किसी तरह हॉर्न वॉर्न दे के अपना साइड लेके आगे की तरफ निकल गया हूँ और अब फाइनली हम स्नेहा के घर के पास पहुंचने वाले हैं। इसी के नियर बाई स्नेहा का घर है। मैं पहले भी एक दो बार आ चुका हूँ, बट उस टाइम मेरे को ये आइडिया नहीं कि किस गली में मैं गया था और अभी मुझे बिल्कुल भी याद नहीं था। बट स्नेहा मुझे पीछे से गाइड कर रही थी कि सामने जो राइट साइड में गली है वहाँ चल के लेफ्ट लेना है। गली के पास आने के बाद मुझे समझ आया कि हाँ यार उस दिन इधर वाले ही गली में गए थे। इतनी तेज धूप में जो मैं गाड़ी भगा के आऊँ, मेरा गला बहुत ही सूख रहा था और मुझे जल्दी से जल्दी पानी चाहिए था, वो भी ठंडी वाली। मुझे ऐसा लगता है कि मेरे बाइक के कूलेंट का लेवल कम हो गया बिकॉज मेरी गाड़ी बहुत ही ज़्यादा गर्म हो रही है और साथ में इतनी तेज धूप में तो बाइक को ठंडा होने का बिल्कुल भी मौका नहीं मिल रहा है। सामने देख सकते हो मेरे मीटर पे टेम्परेचर का भी अलर्ट आ रहा है कि आपकी बाइक ओवर हीट हो गई है। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा वेट करूंगा गाड़ी को ठंडे में लगा के। और ये रहा सामने उसका घर। ओवर हीट हो जाने की वजह से मेरी बाइक बिल्कुल भी स्टार्ट नहीं होती है, तो हो सकता है मुझे यहाँ बीस से पच्चीस मिनट बाइक को ठंडा करने के लिए वेट करना पड़ेगा। पीछे जो बैग है वो स्नेहा का है, आप जल्दी से उसका बैग वगैरह निकाल देंगे तो बाइक का लोड भी कम हो जाएगा और साथ में हीट वीट भी कम होगा, क्योंकि सिंगल पर्सन के साथ मुझे ऐसा लगता है कि बाइक बहुत ही कम हीट होती है। अभी टाइम है स्नेहा को यहाँ से अलविदा करने का और वापस मुझे चालीस मिनट का रास्ता तय करके अपने घर जाना है। जनाब को इतनी जल्दी है कि गर्मी की वजह से वो बिना बाय बोले ही जा रही थी, बट मैंने उसको आवाज़ दे के खुद ही मैंने उसको बाय किया। आज का ब्लॉग बस यहीं तक था। ऐसे ही इंटरेस्टिंग ब्लॉग के लिए अपने भाई के चैनल को कर दो सपोर्ट। मुझे अभी वापस से इतनी तेज धूप का मजा लेते हुए घर की तरफ जाना है। मुझे मुझे यहाँ पे थोड़ा देर बाइक को ठंडा करने के लिए रुकना पड़ेगा। ऐसे ही इंटरेस्टिंग ब्लॉग के लिए अभी के अभी चैनल को कर दो सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय।